नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों आप थंबनेल और टाइटल देख के समझ ही गए होंगे कि आज के वीडियो किस टॉपिक पर होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम mobikwik ऐप से पर्सनल लोन लेने का complate process आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों बहुत ही ज़रूरी बात कि thank you so much guys, मैं आप सभी का दिल से शुक्रिया अदा करता हूं क्योंकि आप सभी के प्यार और सपोर्ट की वजह से आज हमारे इस चैनल पर टेन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि अब हमारी फैमिली दस हज़ार लोगों की हो चुकी है। तो इसी वजह से आपका दिल से शुक्रिया और आशा करता हूँ कि आप इसी तरीके से हमें प्यार और सपोर्ट देते रहेंगे और हम आगे बढ़ते रहेंगे। तो एक बार फिर से love you and thank you so much इतना सारा सपोर्ट देने के लिए। तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं टॉपिक के ऊपर। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम ये mobikwik ऐप से पर्सनल लोन लेने का complate process आपको दिखाने वाले हैं। दरअसल दोस्तों mobikwik में आपको दो तरह की लोन देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको buy now pay later limit मिलेगी और यहाँ पर आपको लोन भी मिलेगी। तो आज के वीडियो में हम लोन के बारे में बात करेंगे। अब यहाँ पर लोन की बात करें तो दो लाख रुपए तक की लोन सिर्फ आप केवाईसी डॉक्यूमेंट के आधार पर यहाँ से ले सकते हो, सिर्फ अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर। लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट बात कि अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो भी यहाँ पर आपको लोन मिलेगी। यहाँ पर आपको छह सौ या साढ़े छह सौ सिबिल स्कोर है फिर भी आपको यहाँ पर आसानी से लोन मिल जाती है। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम mobikwik ऐप से दो लाख रुपए तक की लोन को अप्लाई करने का complate process बताऊंगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेंगे। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों हमने ओपन कर लिया है प्ले स्टोर और आज के वीडियो में हम ये मनी क्विक एप्लीकेशन से लोन लेने का complate process आपको बताएंगे। ये एप्लीकेशन बहुत ही जानी मानी और ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 4.3 की रेटिंग है और 50 मिलियन से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया हुआ है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी ट्रस्टेड एप्लीकेशन होगी ये। अब दोस्तों सबसे पहले हम इस एप्लीकेशन की थोड़ी सी डिटेल देख लेते हैं कि इसमें हमें लोन वगैरह कैसे मिलेगी। उसके बाद यहाँ पर हम Live Proof Loan apply करने का प्रोसेस भी आपको बताएंगे। तो हम यहाँ पर About This app पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे प्रोडक्ट एक्सप्लोर करने को मिलेगी इस एप्लीकेशन में आपको। जैसे कि आप इसमें डी टी एस रिचार्ज कर सकते हो, बिल पेमेंट कर सकते हो, क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट कर सकते हो, अलग-अलग बहुत सारी ब्रांड जुड़ी गई है वहाँ पर आप शॉपिंग वगैरह कर सकते हो। ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट एक्सप्लोर करने को आपको मिलेंगे। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको लोन के दो प्रोडक्ट मिलेंगे, एक है buy now pay later limit और एक है पर्सनल लोन। अब यहाँ पर दोस्तों जो buy now pay later limit मिलती है इस केस में आपको साठ हज़ार रुपये तक की क्रेडिट लिमिट प्रोवाइड की जाती है। इस क्रेडिट लिमिट को दोस्तों इसी एप्लीकेशन के अंदर एक लाख से भी ज़्यादा ब्रांड जुड़ी गई है, वहाँ पर आप यूज़ कर सकते हो। उसके अलावा रिचार्ज, बिल पेमेंट वगैरह कर सकते हो। यहाँ पर आपको तीस दिन का समय मिलता है। हर महीने की पहली तारीख को यहाँ पर आपका बिल जनरेट होगा और पाँच तारीख तक आपको उसका रिपेमेंट करना होगा और इस लिमिट को आप अपने बैंक में ट्रांसफर नहीं कर सकते। और यहाँ पर ये जो आपको लिमिट मिलेगी वो एक एन बी एफ सी कंपनी के थ्रू ही मिलेगी और यहाँ पर इसके एन बी एफ सी है P to P private limited. इनके द्वारा यहाँ पर आपको लिमिट प्रोवाइड की जाती है a buy now pay later limit. उसके अलावा यहाँ पर हम दूसरे प्रोडक्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको एक स्मॉल लोन मिलते हैं जिसे आप ईएमआई में यूज़ कर सकते हो। इस केस में आपको दो लाख रुपए तक की लोन मिलती है और इसे आप ईएमआई में यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसमें इंटरेस्ट और चार्ज लगाया जाता है। तो इंटरेस्ट की बात करें तो नौ परसेंट से लेके thirty five point nine nine percent यानी कि छत्तीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाता है। इस केस में दो महीने से चौबीस महीने का टेन्योर मिलता है और दो परसेंट से लेकर चार परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस लगाई जाती है। और ये लोन भी दोस्तों एक एनबीएफसी कंपनी के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पर तीन से चार एनबीएफसी जुड़ी गई है, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे तो एक है S M M G India credit, दूसरे है ट्रांजैक्शन टेक्नोलॉजी प्राइवेट लिमिटेड जिसे लैंडबॉक्स भी कहा जाता है, तीसरे है हीरो फिनकॉर्प लिमिटेड और यहाँ पर एक बैंकिंग लेंडिंग पार्टनर भी है जो है I D F C first bank. इतनी सारी कंपनी इनके साथ जुड़ी गई है जो यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड करती है। तो आज मैं दोस्तों यही लोन अप्लाई करने का प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूँ। उसके अलावा नीचे यहाँ पर दोस्तों एग्जांपल वगैरह दिया हुआ है, आप चाहे तो पढ़ सकते हो। और लास्ट में आओगे तो यहाँ पर इसका कॉन्टैक्ट सपोर्ट भी मिल जाएगा। अगर इस एप्लीकेशन में कोई क्वेरी आए तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो अब यहाँ पर दोस्तों हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और लोन अप्लाई करने का प्रोसेस आपको समझा देते हैं। तो यहाँ पर हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर सबसे पहले हमें अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो ओटीपी दोस्तों यहाँ पर हमें एंटर करना है। जैसे ही ओटीपी एंटर करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लगा और हमारे सामने सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब सबसे पहले यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि आप अपना बैंक अकाउंट ऐड करके यूपीआई आईडी सेटअप कर लो, लेकिन अभी आप ना करना चाहो तो यहाँ पर सिंपली आपको एक बैक वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे बैक वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों केवाईसी करने को बोलेगा। अब अगर आप यहाँ पर केवाईसी कर लेते हो तो क्या क्या बेनिफिट मिलते हैं वो यहाँ पर शो कर रहा है कि तीस हज़ार रुपये की जिप लिमिट मिलेगी, दो सौ सुपर कैश मिलेंगे और यहाँ पर जो ब्रांड जोड़ी गई है उसमें अच्छे अच्छे ऑफर मिलेगी। तो आपको यहाँ पर दोस्तों केवाईसी तो करना होगा, आप चाहे तो यहाँ से भी केवाईसी कर सकते हो और अगर आप चाहो तो बाद में भी केवाईसी कर सकते हो इस एप्लीकेशन के अंदर जाके। तो अभी हम यहाँ पर दोस्तों केवाईसी नहीं करेंगे तो यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा स्किप केवाईसी, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा I don't want benefit, तो सिंपल उस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हम आ जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज में। जैसे दोस्तों होम पेज में आओगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे प्रोडक्ट देखने को मिलेंगे, लेकिन हम आज बात करेंगे लोन के बारे में। तो लोन के लिए दोस्तों यहाँ पर ऊपर एक विंडो बताया हुआ है जिसमें बताया गया है कि आप मात्र केवाईसी करके यहाँ से दो लाख रुपए तक की लिमिट ले सकते हो। उसके अलावा नीचे यहाँ पर भी लोन का ऑप्शन है जिसमें बताया गया है कि जिप ईएमआई दो लाख रुपीस। तो अगर आप यहाँ पर दो लाख रुपए की लोन लेना चाहते हो तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों अगर आपको पे लेटर लिमिट लेनी है तो इस पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। तो नीचे आओगे तो यहाँ पर बताया गया है कि आप साठ हज़ार रुपये तक की buy now pay later limit ले सकते हो और यहाँ पर बहुत सारी ब्रांड बताई गई है, वहाँ पर इस लिमिट का यूज़ कर सकते हो। तो इस लिमिट को लेने के लिए यहाँ पर एक्टिवेट now का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करके इसे आपको एक्टिवेट करना होगा। इसमें सबसे पहले आपको केवाईसी तो करना ही होगा और केवाईसी के आधार पर आपको यहाँ पर एक लिमिट दी जाती है। लेकिन आज मैं दोस्तों यहाँ पर buy now pay later limit activate करने का प्रोसेस आपको नहीं दिखाएंगे, क्योंकि आज के वीडियो में हम बात करेंगे ए लोन के बारे में। अगर आप चाहते हो कि मैं ये पे लेटर लिमिट भी एक्टिवेट करके आपको बताऊं तो मुझे कमेंट में जरूर बताओ। तो अब यहाँ पर दोस्तों लोन लेने के लिए सिंपल ऊपर हमें आ जाना है और यहाँ पर हमें लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम दोस्तों यहाँ पर लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि जिप ईएमआई दो लाख रुपए तक की लोन हम यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पर नीचे इस लोन का कुछ बेनिफिट बताया गया है कि इंस्टेंट बैंक ट्रांसफर हो जाती है लोन और जो लिमिट आप यूज़ करोगे उस पर ही इंटरेस्ट लगाया जाएगा। तो अब यहाँ पर दोस्तों एक टर्म्स एंड कंडीशन वाला बॉक्स दिखेगा, उस पर क्लिक करना है और गेट स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे गेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ परमिशन लेगा, तो इसे हमें दोस्तों अलाउ कर देना है। जैसे हम अलाउ करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें केवाईसी करने को बोल रहा है। अब यहाँ पर भी लोन लेने के लिए सबसे पहले तो हमें केवाईसी करना होगा और केवाईसी के आधार पर ही हमें यहाँ पर लिमिट मिलेगी। तो यहाँ पर केवाईसी करने के लिए प्रोसीड टू केवाईसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही प्रोसीड टू केवाईसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों इस केवाईसी में सबसे पहले हमें यहाँ पर आधार कार्ड की डिटेल देनी होगी। तो आधार कार्ड की डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। उसके बाद इस टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है और इस एरो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हम यहाँ पर एक कैप्चा कोड शो करेगा, वो कोड यहाँ पर हमें एंटर करना है और यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर हमें एंटर करना है और यहाँ पर फिर से नेक्स्ट करना है। तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब इस पेज में दोस्तों हमें एक सेल्फी अपलोड करने को बोल रहे हैं। तो अब यहाँ पर दोस्तों सेल्फी अपलोड करने में ही बहुत सारे लोगों को परेशानी आती है कि ये सेल्फी अपलोड करने के बाद इसका प्रोसेस रिजेक्ट हो जाता है या ऐसा बोला जाता है कि आधार कार्ड मैच नहीं हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि आपके आधार कार्ड में आपका फोटो अपडेट नहीं है। आधार कार्ड में फोटो अपडेट ना होने की वजह से आप यहाँ पर जो सेल्फी अपलोड कर रहे हो उसका फोटो और आपका आधार कार्ड वाला फोटो मैच नहीं होगा, तो यहाँ पर दोस्तों आपकी प्रोसेस रिजेक्ट हो जाती है। ऐसे मैंने बहुत सारे केस में देखा है दोस्तों। तो अगर आपका यहाँ पर सेल्फी अपलोड करने के बाद आपकी प्रोसेस रिजेक्ट हो जाए तो आपको समझ लेना है कि आपको अपने आधार कार्ड में फोटो अपडेट करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो अब यहाँ पर दोस्तों सेल्फी देने के लिए नीचे कुछ इंस्ट्रक्शन बताया गया है, इसे फॉलो करते हुए एक सेल्फी देनी है। तो यहाँ पर टेक सेल्फी वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे तो हमसे कैमरा की परमिशन पूछी जाएगी, तो उसे हम अलो करेंगे तो हमारे सामने फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा जिसमें हमें एक सेल्फी क्लिक कर लेने हैं। सेल्फी क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा यूज this, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है, तो हमारी सेल्फी यहाँ पर अपलोड हो जाएगी। सेल्फी अपलोड हो जाने के बाद दोस्तों हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें कुछ पर्सनल डिटेल देनी है। तो पर्सनल डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा फर्स्ट नेम एंटर करना है और यहाँ पर लास्ट नेम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें केवाईसी डिटेल देनी होगी। तो केवाईसी डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है और यहाँ पर हमारा डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है। उसके बाद इस टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर जैसे हम कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब इस पेज में दोस्तों हमें सबसे पहले एम्प्लॉयमेंट डिटेल देनी होगी। अब एम्प्लॉयमेंट डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि आप सेलिड हो या सेल्फ एम्प्लॉय। तो हम दोस्तों यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में आते हैं तो हम यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट करेंगे। जैसे हम यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय सिलेक्ट करेंगे तो नीचे कुछ और भी ऑप्शन आएंगे।
जिसमें सबसे पहले यहाँ पर हमारा प्रोफेशनल टाइप सिलेक्ट करना है कि हम कौन सा काम करते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पर हमारा फादर नेम एंटर करना है, हमारे एक ईमेल आईडी एंटर करनी है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर जैसे हम सबमिट पर क्लिक करेंगे तो हमारी सारी डिटेल प्रोसेसिंग में चली जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों थोड़ी देर हमें वेट करना है। अब यहाँ पर हमारा पैन कार्ड के आधार पर हमारा सिबिल स्कोर वगैरह चेक होगा और हमें तुरंत ही बता दिया जाएगा कि हम कितनी लिमिट के लिए एलिजिबल है। तो हम यहाँ पर थोड़ी देर वेट करते हैं। तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो हम यहाँ पर पूरे डेढ़ लाख रुपये तक की लिमिट के लिए एलिजिबल है। यहाँ पर वैसे तो दो लाख रुपया बताया गया है, लेकिन इसमें से हमें डेढ़ लाख रुपया तक की लिमिट अभी के लिए मिली है। नीचे यहाँ पर पचास हज़ार रुपया बताया गया है, लेकिन इस लिमिट का हम यूज़ नहीं कर सकते। अभी हम यहाँ पर सिर्फ डेढ़ लाख रुपया ही यूज़ कर सकते हैं। अब ये पचास हज़ार रुपये के लोन यूज़ हम क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि हमें पहले ये डेढ़ लाख रुपये की लिमिट का यूज़ करना होगा, उसके बाद उसका हम टाइम पर रिपेमेंट कर देंगे तो ये पचास हज़ार रुपये की लोन भी यहाँ पर ऐड हो जाएगी और हम यहाँ पर दो लाख रुपये तक की लोन बाद में यूज़ कर सकेंगे। नीचे दोस्तों यहाँ पर हमारा लोन अकाउंट नंबर, हमारा एनबीएफसी पार्टनर, अमाउंट डिस्बर्समेंट और मंथली इंटरेस्ट वगैरह भी बताया हुआ है। अब दोस्तों आगे की प्रोसेस कंप्लीट करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा विड्रॉ टू बैंक, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने दोस्तों यहाँ पर इंस्टॉलमेंट प्लान आ जाएंगे। अब यहाँ पर आप देखोगे तो हमें तीन इंस्टॉलमेंट पर ये लोन मिल रही है। हम चाहे तो चौबीस महीने के लिए ये लोन को ले सकते हैं, इक्कीस महीने के लिए भी ये लोन को ले सकते हैं और अठारह महीने के लिए भी ये लोन को ले सकते हैं। अगर हम चौबीस महीने के लिए लोन को लेते हैं तो उस पर क्या क्या इंटरेस्ट और हर मंथ ईएमआई कितना पे करना होगा वो यहाँ पर बताया हुआ है। और उसी तरीके से इक्कीस महीने के लिए अगर हम इस लोन को लेते हैं तो उस पर क्या क्या इंटरेस्ट और ईएमआई लगेगा वो यहाँ पर शो कर रहा है। और इसी तरीके से अठारह महीने के लिए भी यहाँ पर बताया हुआ है। तो हम इस लोन को चौबीस महीने पे यहाँ पर सेट करते हैं और सिलेक्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं तो हमारे लोन का पूरा फीस एंड चार्ज आ जाएगा, जिसमें आप देखोगे तो हमारी डेढ़ लाख रुपए की लोन है, जिसमें प्रोसेसिंग फीस आठ हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपया लगाई जाती है। उसके अलावा प्री ई एम आई फीस कुछ लगाई जाते हैं तेरह सौ पचहत्तर रुपया। तो ये डेढ़ लाख रुपए के लोन में से ये दोनों फीस काट के हमारे बैंक अकाउंट में आएंगे एक लाख उनचालीस हज़ार सात सौ नब्बे रुपया। Two point seventy five percent interest लगाया गया है। चौबीस महीने का टेन्योर रखा है। हमें हर मंथ आठ हज़ार छः सौ बीस रुपया ई एम आई पे करना है। और यहाँ पर हमारी ई एम आई डेट भी बताई हुई है। दो हज़ार पच्चीस में ये लोन हमारी खत्म होती है, क्योंकि हमें दो साल के लिए ये लोन ली हुई है। अब दोस्तों यहाँ पर हम इसका कैलकुलेट करें और देखें कि हमें इस एक्स्ट्रा कितना पे करना होगा। तो अगर हम दोस्तों ये डेढ़ लाख रुपए की लोन चौबीस महीने के लिए लेते हैं तो हमें इसको एक्स्ट्रा पचास से साठ हज़ार रुपये तक पे करना होगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा महंगा होता है दोस्तों। तो हो सके तो दोस्तों यहाँ पर आप कम अमाउंट के लोन लो, या अगर आप यहाँ पर टेन्योर कम कर दोगे तो भी आपका यहाँ पर फीस एंड चार्ज में कटौती आ जाएगी। यहाँ पर दोस्तों मैं एग्जांपल के लिए ये सारा फीस एंड चार्ज दिखा रहा हूँ कि अगर आप दो साल के लिए इस लोन को लेते हैं तो कितना महंगा पड़ रहा है। ठीक है, तो आपको यहाँ पर अपना फीस एंड चार्ज पहले देख लेना है, उसके बाद ही आगे की प्रोसेस करना है। तो ये फीस एंड चार्ज सारा देखने के बाद यहाँ पर गोट इट पर हमें क्लिक करना है। जैसे गोट इट पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर दोस्तों हमें बैंक डिटेल देनी होगी। अब जिस बैंक अकाउंट में हम इस लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं उस बैंक डिटेल यहाँ पर हमें फिल करनी होगी। तो यहाँ पर बैंक डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमारा बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना होगा।
और यहाँ पर आईएफएससी कोड एंटर करना होगा। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका बैंक डिटेल वेरीफाई होगा और उसके लिए आपके बैंक अकाउंट में एक रुपया सेंड किया जाएगा। सक्सेसफुल एक रुपया सेंड होने के बाद आपका बैंक डिटेल वेरीफाई हो जाएगा और आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको नाच कंप्लीट करना होगा, यानी कि इमीडिएट करना होगा। अब ये इमीडिएट करने से ये होगा कि आपकी हर मंथ की ईएमआई ऑटोमेटिक से ही आपके बैंक अकाउंट से कट जाएगी। तो उसके लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइन नाच विथ नेट बैंकिंग। तो सिंपल उस पर हमें क्लिक करना है और हमें यहाँ पर नाच कंप्लीट करना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें दोस्तों यहाँ पर हमें चूज करने के लिए दो ऑप्शन मिलेंगे। हम चाहे तो यहाँ पर डेबिट कार्ड से भी नाच कंप्लीट कर सकते हैं और चाहे तो नेट बैंकिंग से भी नाच कंप्लीट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग चूज रखेंगे और एक टर्म्स एंड कंडीशन वाला बॉक्स पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमें यहाँ पर हमारी नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड एंटर करना है और यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे बैंक में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और यहाँ पर हमें फिलअप करना है और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे प्रोसीड करेंगे तो यहाँ पर हमारा नाच सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा और हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देखोगे तो हमें टोटल चार स्टेप कंप्लीट करने हैं, जिसमें से सबसे पहले यहाँ पर हमारे पर्सनल डिटेल कंप्लीट हो चुकी है, यहाँ पर हमें ऑफर मिल चुकी है, बैंक वेरीफाई हो चुका है। अब लास्ट स्टेप हमारा रह गया है जिसमें हमारी लोन एप्लीकेशन प्रोसेसिंग में चली गई है और यहाँ पर विद इन चौबीस घंटे के अंदर आपके लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। लेकिन 24 घंटे तक का यहाँ पर समय नहीं लगता। यहाँ पर विद इन एक या दो घंटे के अंदर भी आपकी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो सकती है। किसी किसी केस में हो सकता है चौबीस घंटे तक समय लगे, तो आपको चौबीस घंटे लगा के ही चलना है। जैसे आपकी लोन अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में डिस्बर्समेंट हो जाएगी तो आपको मेल द्वारा और एसएमएस द्वारा बता दिया जाएगा। तो ऐसे सिंपल तरीके से दोस्तों आप ये mobikwik में लोन अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों मैंने ए टू जेड सारा प्रोसेस कंप्लीट बता दिया है, फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट में बता सकते हो। तो चले दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चले दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसे ही धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।